तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो टॉपिक पढ़ा था वो एप्लीकेशंस पढ़ी थी हाइपर कॉन्जुगेशन की। तो आज हम लोगों को देखो जो टॉपिक पढ़ना है इसमें हम लोग बेसिकली जो आपने मेसोमेरिक इफेक्ट या फिर कह सकते हो जो रेजोनेंस टॉपिक पढ़ा है या फिर जो कॉन्जुगेशन करना सीखा है, हम लोग यहाँ पे एप्लीकेशन सीखने वाले हैं उस कॉन्जुगेशन को पढ़ने की या फिर रेजोनेंस को सीखने की या फिर मेसोमेरिक इफेक्ट को सीखने की। और ऐसी हम लोग कोई वाइड एप्लीकेशंस की स्टडी हम लोग हमारे टॉपिक में नहीं करेंगे। हम लोगों को जो बहुत ही साधारण शब्दों में अगर मैं तुमसे कहूँ तो बेसिकली तुम लोगों को रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स या फिर आप कह सकते हो जो आप कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाते हो, उन कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर्स में आप लोगों को एक रूल स्टैब्लिश करना है कि अगर किसी एक ही पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के दो, तीन, चार या फिर लेट से N number of resonating structures आपको दिए हुए हैं तो उस N number of resonating structure में से कौन सा वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपका स्टेबल होगा कंपैरेटिवली और कौन सा वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कंपैरेटिवली आपका क्या होगा, अनस्टेबल होगा। सो बेसिकली अगर आपके पास एक मॉलिक्यूल ए है, मॉलिक्यूल ए क्या मान लेते हैं वो एक रेजोनेंस हाइब्रिड है। अब रेजोनेंस हाइब्रिड क्या होता है इस बारे में मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, रेजोनेंस की जो थ्योरी वीडियो मैंने बनाया था। अब मान लेते हैं एक रेजोनेंस हाइब्रिड है और उसके मान लेते हैं तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है कि वो जो तीनों के तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं वो इक्वल एनर्जी के होते हैं। कई लोगों के दिमाग में ये मिथ होता है कि आपके जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है क्योंकि वो एक ही रेजोनेंस हाइब्रिड के हैं तो ऐसे केस में वो जो तीनों के तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे उन सभी की उनके पास सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी होगी, वो अलग-अलग है और उनके अंदर अलग-अलग अमाउंट की एनर्जी होगी। हो सकता है किसी केस में वो लोगों के अंदर कंटेंट एनर्जी उनकी क्या हो जाए, सेम हो जाए, बट ऐसा नहीं होता है कि कोई अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है किसी एक रेजोनेंस हाइब्रिड का तो वो तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की आपस में रेजोनेंस मतलब जो एनर्जी है, कंटेंट है, वो क्या रहेगा, सेम रहेगा। वो वेरी भी कर सकता है, वो चेंज भी कर सकता है, बल्कि ज़्यादातर केस में तुम्हें वो वेरिएशन के साथ ही देखने को मिलेगा। तो हमें यहाँ पे अभी क्या पढ़ने हैं, रूल्स पढ़ने हैं कि अगर आपको मैं दो मॉलिक्यूल मतलब एक मॉलिक्यूल के दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दे दूं और आपसे ये पूछूं कि बताओ उन दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में क्या स्टेबल है, कौन सा ज़्यादा स्टेबल है या फिर कौन सा वाला कितना अनस्टेबल है, तो आप उसके बारे में फिर देखो कैसे बातचीत करोगे। तो सबसे पहला नियम तुम लोगों के पास ये रहेगा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को लेकर कि मान लेते हैं आपके पास एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जो कि न्यूट्रल है, ठीक है, आप लोगों के पास मान लेते हैं एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जो कि न्यूट्रल है वर्सेस आपके पास मान लेते हैं एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जिसके इसमें चार्ज है। अब चार्ज है यानी कि वो हो सकता है पॉजिटिव चार्ज हो, हो सकता है नेगेटिव चार्ज हो, हो सकता है कि उसके पास दोनों चार्जेस हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, बट वो चार्ज स्पीशीज होनी चाहिए, बराबर। तो याद रखना अगर आपके पास एक ऐसा है जो, अ, न्यूट्रल है जिसके पास कोई चार्ज नहीं है, ठीक है, और आप लोगों के पास एक स्ट्रक्चर ऐसा है जिसके पास चार्जेस हैं, तो जो न्यूट्रल वाला स्ट्रक्चर होता है ना, वो न्यूट्रल वाला स्ट्रक्चर आप लोगों का क्या कहलाता है, ज़्यादा स्टेबल। तो ये है हम लोगों का पहला रूल, ठीक है, ये है हम लोगों का पहला रूल कि आप लोगों का जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल होगा, जो न्यूट्रल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होगा, वो न्यूट्रल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की जो स्टेबिलिटी होगी वो ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के जिसमें आपको चार्जेस दिख रहे हैं। This is your first rule. अब इस फर्स्ट रूल का एक इलस्ट्रेशन ले लेते हैं, छोटा सा प्यारा सा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल तुम लोगों के पास ब्यूटाडाइन है, ठीक है, C H two double bond C H और यहाँ पर C H double bond C H two. अभी क्या यहाँ पे तुमको कोई चार्ज वगैरह दिख रहा है क्या? नहीं, कोई चार्ज नहीं दिख रहा। अब एक काम करते हैं, इसका मैं एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाती हूँ जिसमें इसमें चार्ज क्रिएट हो जाए। तो अगर मैंने इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाया तो ये वाली चीज देखो कुछ इस तरीके से मैं कन्वर्ट हो जाएगी। अब अगर कोई तुमसे ये पूछेगा कि इन दोनों में से, ये मान लेते हैं पहला लिखा हुआ ए और बाजू में लिखा हुआ बी, दोनों में से कौन सा वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपका ज्यादा स्टेबल है, तो दिमाग में एक बात याद रखना कि आपका जो न्यूट्रल होता है वो न्यूट्रल वाला ज्यादा स्टेबल होगा एज कंपेयर टू जिसके पास आपको क्या देखने को मिल चुका है, चार्ज सेपरेशन देखने को मिल गया है, जिनमें चार्जेस क्रिएट हो गए हैं वो वाला आपका क्या कहलाएगा, ज्यादा स्टेबल कहलाएगा। ये हो गया आपका रूल नंबर वन। अब रूल नंबर टू में मूव करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आपको जो दो स्ट्रक्चर्स कंपेयर करने को दिए जाते हैं, दोनों के पास मान लेते हैं चार्जेस हैं। तो देखो एक चीज का बात हमेशा याद रखोगे, अगर दो लोगों के पास चार्जेस आपको दिख रहे हैं तो सबसे पहले तो आप ये चेक करना, <clears throat> या फिर लेट से नहीं भी दिख रहे हैं तो दूसरा रूल आप ये चेक करना कि उनके पास नंबर ऑफ, ठीक है, नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं, ठीक है, नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं। जिसके पास नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स ज्यादा होंगे, क्योंकि सिग्मा बॉन्ड तो यार सभी के पास सेम ही रहेंगे, अदरवाइज सिग्मा बॉन्ड अगर दोनों के पास अलग-अलग हो गए तो फिर वो आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कैसे कहलाएँगे। जिसके पास नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स जितने ज्यादा रहेंगे, ठीक है, वो उसकी जो स्टेबिलिटी है उसकी वो स्टेबिलिटी भी उतनी ही क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी, ठीक है। जितने ज्यादा पाई बॉन्ड्स उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा। अब ऐसा क्यों?
क्योंकि इमेजिन करो एक के पास डबल बॉन्ड है और एक के पास इमेजिन करो डबल बॉन्ड नहीं है, तो जब डबल बॉन्ड बना होगा तब उस दौरान क्या रहा होगा, बॉन्ड फॉर्मेशन के दौरान क्या होती है, एनर्जी रिलीज होती है। तो अगर किसी सिस्टम के अंदर से एनर्जी रिलीज हो गई है, इसका मतलब सिस्टम क्या हो चुका है, कंपैरेटिवली उसके जिसके अंदर से कोई एनर्जी रिलीज नहीं हुई क्योंकि कोई बॉन्ड ही नहीं बना, उसके कंपेयर में ये क्या हो चुका है, स्टेबल। क्यों? क्योंकि उसके अंदर से एनर्जी क्या हो गई है, रिलीज। तो अगर कोई मुझसे इसका रीजन पूछेगा तो इसका हम लोग रीजन किस तरीके से जस्टिफाई करेंगे कि जब जब आप लोगों का बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, whenever bond formation takes place, ठीक है, whenever bond formation takes place, ठीक है, then energy is released hence stabilised. इसी वजह से वो चीज क्या हो जाती है आप लोगों की, स्टेबलाइज्ड हो जाती है, ठीक है, एनर्जी इज रिलीज्ड। अच्छा, मैंने ये स्टेबलाइज लिख दिया बोलते बोलते, इसको ठीक कर लेते हैं। Energy is released and molecule is stabilised. और आप लोगों का जो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल होता है वो मॉलिक्यूल क्या हो जाता है, बहुत ही कंपैरेटिवली क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है, ठीक है। ये वाली चीज, ये हो गया आप लोगों का पहला, सॉरी दूसरा नियम। तो मॉलिक्यूल्स में पाई बॉन्ड को गिनना, बिल्कुल गिनना, कई बार हो सकता है पाई बॉन्ड को गिनना तुम लोगों के लिए क्या हो जाए, लाभदायी साबित हो जाए। अच्छा, अब उसके बाद आ जाते हैं हम लोग हमारे रूल नंबर तीन पर। अब देखो रूल नंबर तीन क्या है उसको समझ लेते हैं। तो रूल नंबर तीन बड़ा ही प्यारा रूल है, बल्कि आप ये कह सकते हो कि जितने भी रूल्स तुमको अभी लिखाए जाएँगे उन सब में इनका गॉडफादर एक्चुअल में यही है, रूल नंबर तीन। रूल नंबर तीन देखो क्या कहता है आपको, बहुत ही सिंपल सा नियम है। वैसे रूल नंबर थ्री और रूल नंबर टू एक ही होते हैं, बोलने की बात है, but both are the same thing, ठीक है। बट मैंने फिर भी रूल नंबर टू और रूल नंबर थ्री को दो अलग-अलग पार्ट्स में कैटेगराइज कर दिया है, बट दोनों ही सेम चीजें हैं। बात ऐसी है कि आपको हमेशा क्या करना चाहिए, एक ऐसा स्ट्रक्चर ढूंढना चाहिए जिस स्ट्रक्चर का ऑक्टेट कंप्लीट हो, ठीक है। The resonating structure whose octet, the resonating structure whose atoms have complete octet, whose atoms have complete octet, ठीक है, जिनका ऑक्टेट कंप्लीट होता है। ऑक्टेट का मतलब समझते हो ना, उनकी स्टेबिलिटी उतनी ही क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है, ठीक है। स्टेबिलिटी उतनी ही क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। हाँ, बट इसका ये मतलब नहीं है कि तुम सुपर ऑक्टेट बना रहे हो, वो नहीं होना चाहिए। जैसे अगर तुम नाइट्रोजन को बोलोगे कि छह बॉन्ड बनाए, तो नाइट्रोजन क्या कभी छह बॉन्ड बना सकता है? नहीं बना सकता ना। पाँच बॉन्ड बना सकता है? नहीं बना सकता है। तो वैसा भी रूल वायलेट नहीं होना चाहिए कि कौन कितने बॉन्ड बना पा रहा है। हाँ, बट अगर नाइट्रोजन के बदले वहां पे फास्फोरस होता तो चलता, क्योंकि उसकी तो एबिलिटी ही उतनी है बनाने की, तो वो चलेगा। बट जिसकी एबिलिटी नहीं है और वो अगर बना रहा है तो ये नहीं चलेगा, राइट। तो कंप्लीट ऑक्टेट ये आप लोगों को ध्यान रखना है। जिसका ऑक्टेट कंप्लीट होगा वो कंपैरेटिवली ज्यादा स्टेबल कहलाएगा उसके जिसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, ठीक है। इस चीज का एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं।
मान लो आप लोगों के पास इस तरीके से ये एक स्ट्रक्चर दिया गया है, यहाँ पे क्लोरीन लटका दिया गया है, इसका अभी एक दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना लेते हैं। ये आप लोगों के पास क्या हो गई, रिंग हो गई। इस रिंग में यहाँ पर बॉन्ड आ गया, यहाँ पर आपके पास डबल बॉन्ड सीएल आ गया और यहाँ पे मैंने कुछ ऐसे इलेक्ट्रॉन्स तुमको शो कर दिए। लोन पेयर आपको कभी भी शो करके नहीं दिखाया जाएगा, आपको पता होना चाहिए कि किस एटम पे कितने लोन पेयर होते हैं, जो कि केमिकल बॉन्डिंग में हम लोग पढ़े थे। जब हम लोग स्ट्रक्चर बनाना सीखते हैं ना, बिना लोन पेयर के तो यार हाइब्रिडाइजेशन ही कैसे निकालोगे तुम। अब यहाँ पे एक एक एटम का आप ये चेक करो कि ऑक्टेट कंप्लीट है कि नहीं है। अच्छा, ये वाला स्ट्रक्चर थोड़ा सा इनकम्प्लीट है, यहाँ पे मैंने पॉजिटिव चार्ज नहीं दिया है। तो अगर मैं सब एक एक एटम का चेक करूँ, आ, क्या कहते हैं ऑक्टेट, तो यहाँ पे देखो यार इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट है, छः तो आपको वैसे ही दिख रहे हैं, ये एक बॉन्ड बनाया है तो एक बॉन्ड मतलब दो इलेक्ट्रॉन, तो इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट है। क्या इस वाले एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है क्या? ये एटम कौन है? कार्बन। कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है? चार। क्या उसने चार बॉन्ड बनाए हैं? हाँ बनाए हैं, राइट से एक, ऊपर से दो, नीचे से एक, तो हाँ इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है। क्या इस वाले कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट है? तो इसका भी कंप्लीट है, तुम्हें दिख नहीं रहा है, बट बेसिकली उस पर्टिकुलर पोजीशन पे कितने हाइड्रोजन मौजूद है, तो, तो हाँ उसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है। यहाँ पे सिर्फ एक ही स्पीशीज ऐसी है जिसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, वो ये कार्बोकैटायन। यहाँ पे मात्र एक हाइड्रोजन है। और अगर कोई मुझसे पूछेगा कि यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन, तो देखो एक इस तरफ से बॉन्ड बना है, एक इस तरफ से बॉन्ड बना है और एक ऊपर से बना है, तो बेसिकली टोटल कितने बॉन्ड्स बने हैं? तीन। तो तीन बॉन्ड का मतलब इस पोजीशन पे इस कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? टोटल छह इलेक्ट्रॉन्स हैं। टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? छह। और अब मुझको बाजू में दिया गया है एक और स्ट्रक्चर, उसमें अगर तुम कंपैरिजन करो कि उसके पास, उसके एटम्स के पास कितने कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो क्लोरीन के पास देखो पहले भी आठ इलेक्ट्रॉन हुआ करते थे, अभी भी आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं। क्यों? दो तो लोन पेयर है और ये आपका तीन और ये चार, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर कोई पूछेगा इस पोजीशन के पास कितने हैं, तो तीन बॉन्ड तो तुम्हें अपनी आंखों से ही दिख रहे हैं कि उस कार्बन ने तीन बॉन्ड बनाया है, चौथा नहीं दिख रहा है और कोई चार्ज भी नहीं है, तो इसका मतलब चौथा वहां पे जरूर हाइड्रोजन रहा होगा। तो यहाँ पे आप लोगों का जो हाइड्रोजन है इसके पास, मतलब ये जो कार्बन है इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है। ये वाला कार्बन जिसका पहले ऑक्टेट इनकम्प्लीट हुआ करता था, अब इस वाले कार्बन ने भी देखो अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया है। यानी कि right hand right hand side में जो स्ट्रक्चर नंबर बी है, स्ट्रक्चर नंबर बी में आपको क्या मिलेगा, वहां पे हर एक एटम का, each atom has eight electron, her atom के पास आठ इलेक्ट्रॉन है, उसका ऑक्टेट कंप्लीट है। तो इसीलिए स्ट्रक्चर नंबर बी जो होगा वो ज्यादा स्टेबल होगा as compare to structure number A.
बराबर। स्ट्रक्चर नंबर ए की अपेक्षा आपका स्ट्रक्चर नंबर बी ज्यादा स्टेबल है क्योंकि उसका ऑक्टेट क्या है, कंप्लीट है। हाँ, अब इसमें गधे के जैसे ऑक्टेट हाइड्रोजन में ढूँढने मत निकल जाना, हाइड्रोजन अपना ऑक्टेट कंप्लीट नहीं कर सकता, वो क्या कंप्लीट कर सकता है, डुप्लेट। तो मैं यहाँ पे कुछ महानुभव लोगों के लिए लिख भी देती हूँ कि एक्सेप्ट हाइड्रोजन, नहीं तो पता चले कि वो लोग उसमें भी उसका ऑक्टेट कंप्लीट है कि नहीं है ये चेक कर रहे हैं। तो ये हो गया तीसरा रूल, और ये सारे रूल्स में सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। जिसका ऑक्टेट कंप्लीट होगा वो ज्यादा स्टेबल होगा। रूल नंबर चार में आते हैं। रूल नंबर चार बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इससे पहले भी मैं बताई हूँ, एक बार फिर बता देती हूँ। जब हम लोग ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की बात करते हैं जिनमें चार्ज होता है, ठीक है, जिनमें चार्ज होता है, जो न्यूट्रल होते हैं यार उनकी तो जिंदगी हसीन है, बट जो लोग न्यूट्रल नहीं होते, जो चार्ज रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनमें अगर तुम्हें देखना है कि कौन सा वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है, तो एक दिमाग में अपने अच्छे से बात डाल दो, पॉजिटिव चार्ज हमेशा उसके पास होना चाहिए, ठीक है, कम जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी लेस है, और निगेटिव चार्ज किसके पास होना चाहिए, जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा है, बराबर। क्योंकि जो ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है उसके लिए ये बहुत ही आसान काम है उस निगेटिव चार्ज को संभाल के रख लेना, ठीक है। तो जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा है वो निगेटिव चार्ज को संभाले, और जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कम है वो किसको संभाले, पॉजिटिव चार्ज को संभाले। अगर इस चीज का नियम, इस नियम का उल्लंघन नहीं होता है, या फिर मैं ये कहूं इस नियम का यदि पालन किया जाए, तो इन that case आप ये कह सकते हो कि वो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल आपका क्या कहलाएगा, स्टेबल। बट अगर तुमने इसके विपरीत किया, फॉर एग्जाम्पल it means अगर आपके पास लेट से ओ नेगेटिव है, ओ पॉजिटिव है, अब मुझे बताओ कौन सी चीज ज्यादा स्टेबल है। तो as all we, we all know that कि हमारे पास पूरे पीरियोडिक टेबल में तीन ही ऐसे महारथियां हैं, महारथी हैं जिन लोगों के पास उनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है बहुत ज्यादा होती है, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। तो ऑक्सीजन तो खुद यार one of the most electronegative element में काउंट होता है, तो इन that case oxygen के ऊपर negative charge is a very good thing. तो ऐसे में ये चीज स्टेबल कहलाएगी और राइट हैंड साइड में जो ओ पॉजिटिव लिखा है वो चीज स्टेबल नहीं कहलाएगी। समझ रहे हो? अच्छा, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं तुमको ये कहूं कि you have, मान लेते हैं कार्बन के ऊपर पॉजिटिव एंड नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव। अब कोई तुमसे पूछेगा कि बताओ कि अब कंपैरिजन करो, तो पॉजिटिव हमेशा किसको देना चाहिए, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कैसी हो, कम। तो अब मुझे बताओ कि कार्बन और नाइट्रोजन में किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, कार्बन की। तो पॉजिटिव किसके ऊपर ज्यादा बेटर रहेगा, कार्बन पे, और नाइट्रोजन पे नहीं, तो ये रही इसकी स्टेबिलिटी। लेकिन अगर तुमसे यही सेम चीज ऐसी पूछ ली जाए कि नाइट्रोजन के ऊपर प्लस है और ऑक्सीजन के ऊपर प्लस है, अब कौन ज्यादा बेहतर तरीके से अपने प्लस को संभाल सकता है, तो अब हमें पता है कि नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के कंपेयर में कम होती है।
तो ऐसे में वो कम, मैं ये नहीं कह रही कि वो इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है, we are talking about comparison, ठीक है। यहाँ पे जो ये बातचीत होती है ना, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये पूरी बातचीत कैसी है, रिलेटिव बातचीत है, कंपैरेटिव है ये, ठीक है। कुछ भी एब्सोल्यूट नहीं है यहाँ पर, सब कुछ यहाँ पे कैसा है, रिलेटिव है, रिलेटिव। ये पूरी बातचीत कैसे चल रही है, रिलेटिवली चल रही है, ठीक है। हम लोग न्यूटन की रिलेटिव थियरी पढ़ रहे हैं, है एक मैथ्स में एक आता है एक टॉपिक न्यूटन की रिलेटिविटी, ठीक है। बहुत ही बोरिंग सा टॉपिक रहता है बट ठीक रहता है। ग्रेजुएशन के वक्त हमको ये था लास्ट ईयर में बहुत ही पकाया था। तो ऐसे केस में देखो नाइट्रोजन पे पॉजिटिव और ऑक्सीजन पे पॉजिटिव, कौन ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने पॉजिटिव को संभाल सकता है इस केस में, नाइट्रोजन। इसीलिए नाइट्रोजन प्लस यहाँ पे क्या होगा, स्टेबल होगा। तो जब भी आप चार स्पीशीज के साथ काम करो ना, तो हमेशा चेक करना कि चार्जेस बराबर तरीके से है क्या, ठीक है। इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं। For example you have C H two negative, यहाँ पे आ जाएगा C H double bond O, इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है C H two double bond C H और यहाँ पे आ गया ओ निगेटिव, राइट। अब तुमसे अगर कोई पूछ रहा है कि कौन सा स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है, तो रूल नंबर वन लगाने का तो अपने दिमाग में सोचना ही मत, क्योंकि rule number one neutral versus charge species के बारे में होता है। यहाँ तो दोनों ही चार्ज है। तुम अगर ऑक्टेट रूल भी चेक करना चाहो तो आपको ऑक्टेट रूल भी यहाँ पे फॉलो होता हुआ मिलेगा। देखना ऑक्टेट रूल कहाँ फॉलो होता हुआ, जनरली, जनरली वर्ड मेरा जो है उसे फोकस करना, जनरली ऑक्टेट रूल आपको वहाँ फॉलो होता नहीं मिलता है जहाँ पे पॉजिटिव चार्ज हो या फिर जहाँ फ्री रेडिकल्स होते हैं। अदरवाइज निगेटिव वाले केस में मैक्सिमम टाइम्स आप लोगों को मिलेगा ही मिलेगा ऑक्टेट रूल कंप्लीट होता हुआ। बाकी रही बात पाई बॉन्ड्स की, तो पाई बॉन्ड्स तो दोनों में सेम ही है, इसके पास भी एक डबल है, उसके पास भी एक डबल है। अब रूल नंबर चार देखो, यहाँ पे निगेटिव चार्ज कार्बन ने संभाला है पहले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, और सेकंड वाले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में निगेटिव चार्ज ऑक्सीजन ने संभाला है। कौन अपने निगेटिव चार्ज को ज्यादा बेहतरीन तरीके से संभाल सकता है? ऑब्वियस है निगेटिव चार्ज हमको वहाँ देना चाहिए जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो, तो स्ट्रक्चर नंबर बी ज्यादा बेहतर तरीके से संभाल सकता है, इसीलिए इसका आंसर होगा B is more stable than what आप लोगों का ए। ठीक है, ये हो गया हम लोगों का रूल नंबर चार। कितना आसान है। तो अगर तुमको ये रूल्स पता हो तो एक ही रेजोनेंस हाइब्रिड के अगर तुमको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स दिए हो तो उन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की स्टेबिलिटी को आप आपस में क्या कर सकते हो, पहचान सकते हो। ठीक है, अच्छा अब अगेन हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, फिर से हम लोग उन्हीं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे जिन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में क्या होते हैं, चार्ज होते हैं। ठीक है, न्यूट्रल के बारे में ज़्यादा बातचीत होती नहीं है क्योंकि जो चीज़ न्यूट्रल होती है वो स्वयं में ही काफ़ी स्टेबल होती है, तो उसके लिए अलग से कोई स्पेसिफाइड रूल बनाने की हमें आवश्यकता नहीं होती। परंतु अगर हमारे पास कुछ ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं जिनमें हमारे पास चार्ज है, so in that case we have to describe many rules. Again जो अभी हम लोग फिफ्थ रूल पढ़ने वाले हैं ये भी चार्ज वालों के लिए ही पढ़ रहे हैं। तो अब देखो ये रूल क्या है। इस रूल का भी बहुत ही सिंपल सा नियम है।
आप अगर लाइक चार्जेस को, लाइक चार्जेस जितने नियर बाय रहेंगे, ठीक है, लाइक चार्जेस जितने नियर बाय रहेंगे, उनके उतने नियर बाय रहने से सिस्टम उतना ही अनस्टेबल होगा। ये तो एक फैक्ट है, इसको एक्सप्लेन करने की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है। लाइक आपने फिजिक्स में भी पढ़ा होगा, south south repel each other, north north repel each other. तो सिमिलरली आपके पास अगर पॉजिटिव पॉजिटिव चार्जेस हैं या निगेटिव निगेटिव चार्जेस हैं और आपने उनको जितना क्लोज रखा है, जितना आपने उनको क्लोज रखा है, वो खुद को उतना ज़्यादा सिस्टम को अनस्टेबल बनाएंगे, ठीक है। और अगर आपने अपोजिट चार्जेस को, अपोजिट चार्जेस का मतलब क्या होता है, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव, उनको जितना ज़्यादा एक दूसरे के करीब रखा है नियर बाय, वो सिस्टम को उतना ही ज़्यादा क्या करेंगे, स्टेबल बनाएंगे। सिंपल सा लॉजिक है, जितने ज़्यादा वो एक दूसरे के करीब रहेंगे उतना स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा और उतनी उनके अंदर में क्या होगी, मिनिमम एनर्जी होगी। तो अपोजिट चार्जेस को याद रखना, करीब रखना, और लाइक चार्जेस को जितना हो सके क्या रखना, दूर रखने की कोशिश करना। लाइक चार्जेस जितना दूर रहेंगे उतना बेहतर होगा और अपोजिट, सॉरी, हाँ, अपोजिट चार्जेस जितना करीब रहेंगे आपके लिए उतने ही फायदे का सौदा है। इवन अभी तुम लोग आगे जब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे ना, तो तुम लोगों को रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को कंपेयर करने को मैं कहूंगी। तो उस वक्त जब तुम मतलब एसिडिटी बेसिसिटी के वक्त कि किसकी एसिडिटी ज़्यादा किसकी बेसिसिटी कम, एक मैं क्वेश्चन लगे तो करा के भी देती हूँ ताकि तुम्हें समझ में आए कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ इस रूल से। बट ये रूल वहाँ पे बहुत काम आता है, ठीक है। ये वहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को अरेंज करने के काम बहुत ज़्यादा आता है। तो ये आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूल है। बस मात्र ऐसे दो या तीन, टोटल पांच रूल्स होते हैं। इन पांच उंगलियों के जैसे पांच रूल, और इन पांच रूल के सहारे आप लोगों का सब कुछ बन जाता है, ठीक है, सब कुछ बन जाता है। कोई सवाल यहाँ पे नहीं अटका अटकेगा। अगर कोई अटकेगा तो एक आधी पॉइंट में अगर भूल गई हूँ तो मैं उस वक्त ऐड कर दूंगी। जैसे for example if you have phenol, मैं किसकी बात कर रही हूँ, फिनॉल की। फिनॉल क्या होता है, एक benzene ring, a benzene ring with O H is known as आप लोगों का what, phenol. इस फिनॉल के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाइए, चलिए बनाते हैं। ऑक्सीजन मैं मानती हूँ माइनस आई ग्रुप है ओ एच, बट ये रेजोनेंस के वाया अपने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ सामने क्या करता है, डोनेट करता है। जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं lone pairs, lone pair get convert into bond pair, और जो नियर बाय बॉन्ड पेयर होता है that convert into lone pair. ये ऐसा सिंपल सा नियम। तो बताओ इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्या होगा। आप लोगों के पास ऊपर में ऑक्सीजन, पहले तो डबल बॉन्ड बना लेगा, एक ही लोन पेयर बचेगा और उस बेचारे के ऊपर पॉजिटिव चार्ज अलग डेवलप हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसने अपना लोन पेयर यूज किया। इस कार्बन ने क्योंकि अपने इलेक्ट्रॉन्स उसको मिले और कार्बन को कभी इलेक्ट्रॉन्स रखने की आदत होती नहीं है, वो भी बिना बॉन्ड वाले, तो उस पर आगे बेचारे पे निगेटिव। अगेन बताओ क्या लॉजिक होगा, this lone pair converts into bond pair and nearby bond pair converts into what, lone pair. ठीक है, समझ रहे हो चक्का कैसे चल रहा है ये वाली चीज का? ठीक है, तो बताओ क्या हो जाएगी चीज, ये वाला वैसे का वैसी, यहाँ बन गया आप लोगों का बॉन्ड और उसके अलावा यहाँ पे आ गया अभी निगेटिव चार्ज। अगेन वही सेम कहानी, nearby, sorry, lone pair gets converted into nearby bond pair and nearby bond pair gets converted into lone pair. तो ये चीज कैसे में कन्वर्ट हो गई अगेन, ये आप लोगों के पास में है रिंग और रिंग में यहाँ बॉन्ड, यहाँ बॉन्ड, अब निगेटिव चार्ज यहाँ पर है और ऊपर में डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पर एच। समझ रहे हो? अच्छा, अब अगेन वही सेम कहानी फिर से, lone pair gets converted into bond pair and bond pair gets converted into lone pair. तो अभी कौन सा बॉन्ड पेयर, ये वाला क्या? नहीं, इसको तोड़ दोगे तो यार रिंग ही टूट जाएगी। नहीं, जो पाई बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है, वो वाला बॉन्ड पेयर, तो ये वापस से यहाँ चला जाएगा। यानी कि ये चीज कैसी दिखने लगेगी आप लोगों को, इसको ना हम एडजस्ट कर लेते हैं ताकि ये एक ही लाइन में हो जाए, अदरवाइज नेक्स्ट लाइन में जाना पड़ेगा। अरे यार दो मिनट रुको, हम्म, ठीक है। तो देखो अब इसमें अगर मैंने वही सेम कहानी रिपीट की तो ये चीज़ कैसी हो जानी है आप लोगों के पास, वापस आपने अपनी जर्नी जहाँ से शुरू की थी आप वहीं पहुँच गए, है ना। बस फर्क कितना पड़ा, अपने रिंग के अंदर की बॉन्ड्स की पोजीशन देखो। पहले ऐसा लग रहा था कि रिंग एंटी क्लॉकवाइज जा रही है, अब लग रहा है कि रिंग क्लॉकवाइज जा रही है। ठीक है, वैसे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट यहाँ तक हम पहुँच गए। तो ये जो तीन है, ये जो तीन लोग हैं, these three are known as resonating structures. ये तीन कौन है हम लोगों के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। वैसे तो ये बाकी के भी दो हैं, चलो इसको ये लेते हैं। ये पूरे, ये पूरे हम लोगों के कौन है भाई, ये पाँचों लोग हमारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। अब तुम्हें डिसाइड करना है कि इन पाँचों में से, इस ए में से, बी में से, सी में से, डी में से और ई में से कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। तो बिना सोचे समझे एक बात तो हमेशा याद रखना, न्यूट्रल वाले जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होते हैं भैया वो तो सबसे ज्यादा ही स्टेबल होते हैं। तो न्यूट्रल में वन भी आता है, फिफ्थ भी आता है।
अब हम किसको देखें कि कौन ज़्यादा स्टेबल है? चलो सेकेंड पॉइंट चेक करते हैं, किसके पास ज़्यादा डबल बॉन्ड है? दोनों के पास इक्वल है। चलो थर्ड रूल चेक करते हैं, किसका ऑक्टेट सेम है? दोनों का ही ऑक्टेट कंप्लीट है। ओ माय गॉड, चार्जेस तो है ही नहीं, तो चार्जेस वाले चौथे पांचवें पॉइंट पे तो बातचीत करनी नहीं है। इसका मतलब आप लोगों का जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नंबर ए है और जो ई है, ये दोनों ऑलमोस्ट आपस में क्या है, इक्वल है ऑलमोस्ट। अब बात आती है सेकेंड, थर्ड और फोर्थ की। और सेकेंड, थर्ड और फोर्थ में अगर मुझे ये चीज कंपेयर करनी हो तो मैं कैसे करूंगी? सेकेंड में तुम ये देखो कि आपका पॉजिटिव चार्ज कहाँ पर है, यहाँ पर, और निगेटिव चार्ज कहाँ है, यहाँ पर। इन दोनों के बीच में मान लेते हैं ये डिस्टेंस है, ठीक है, ये इस डिस्टेंस से एक दूसरे से सेपरेट आउट हुए हैं, ठीक है। अच्छा, अब आपने बाकी के दो स्ट्रक्चर्स देखो, इसमें भी ये पॉजिटिव और जस्ट उसके बाजू में ही आपको दिख रहा है, मतलब indirectly structure number D and structure number B are again identical. सिर्फ लेफ्ट और राइट का ही तो फर्क है, और तो कोई फर्क है नहीं, सिर्फ लेफ्ट और राइट का ही फर्क है और कोई फर्क नहीं है, तो again they are identical. But जो स्ट्रक्चर नंबर सी है उसमें तुम देखो पॉजिटिव निगेटिव यानी कि अनलाइक चार्जेस एक दूसरे से कितने डिस्टेंस पर है। तो अभी अभी मैंने ऊपर क्या रूल बताया था कि आप लोगों के अपोजिट चार्जेस जितने नियर बाय होंगे चीज उतनी स्टेबल होगी। तो यानी कि स्ट्रक्चर नंबर सी और बी का अगर मैं कंपैरिजन करूं तो सी अनस्टेबल कहलाएगा क्योंकि उसमें अनलाइक चार्जेस कैसे हैं, एक दूसरे से डिस्टेंस पर है। और रही बात बी और डी की, तो बी और D again almost equal level पे रहेंगे अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। और सबसे लीस्ट यहाँ पे कौन सा रहेगा, स्ट्रक्चर नंबर सी। ये इस तरीके से कंपैरिजन किया जाता है। So these are five rules. इन्हीं पांच रूल को आपको क्वेश्चन में अप्लाई कर करके देखना होगा कि कौन सा रूल हम लोगों का चल रहा है और उस रूल के अकॉर्डिंग फिर आप लोगों को आगे अपनी कहानी बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। अब इसमें एक नोट की आवश्यकता है तुम्हें अपनी जिंदगी में। वो नोट नंबर पहला कि कई बार कैसा होता है, क्वेश्चन हमें चीख चीख कर कहता है कि देख भाई देख, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, but at the same time question हमें ये भी चीख चीख के कहता है कि देख देख उस स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव है। तो हम दुविधा में पड़ जाते हैं कि क्वेश्चन को रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी को हम ऑक्टेट रूल के अनुसार अरेंज करें या फिर हम उसकी स्टेबिलिटी को उसके क्या कहते हैं चार्जेस के अकॉर्डिंग, अ, अरेंज करें कि पॉजिटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव पे है कि इलेक्ट्रोपॉजिटिव पे है, किसके अकॉर्डिंग अरेंज करें। तो याद रखना ऑक्टेट रूल आप लोगों के इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले रूल से कई ज़्यादा सुपीरियर होता है। अगर किसी क्वेश्चन में तुम ऐसी दुविधा में पड़ जाओ कि यहाँ पे आंसर मैं किसके अकॉर्डिंग लिखूं क्योंकि दोनों के अकॉर्डिंग अलग आंसर आ रहे हैं, so octet rule will be given top priority, ठीक है। ऑक्टेट रूल को प्रायोरिटी दी जाएगी ना कि ई एन रूल को। इसको समझ लेते हैं एक इलस्ट्रेशन के साथ। फॉर एग्जाम्पल you है सी एच थ्री, यहाँ पे सी, इसके ऊपर पॉजिटिव यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ, ये आ गया आप लोगों के पास लोन पेयर। फिर आपके पास एक दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिया हुआ है C H three C triple bond O, और यहाँ पे मान लेते हैं आप लोगों के पास कौन सा स्ट्रक्चर है। अच्छा, यहाँ पे मैंने तीन तीन कैसे बना दिए, ठीक है, यहाँ पे आ गया पॉजिटिव। अब देखो, अगर मैं according to E N rule लूँ, अकॉर्डिंग टू मैं E N rule, E N rule का मतलब पॉजिटिव चार्ज कम इलेक्ट्रोनिगेटिव पे होना चाहिए और निगेटिव चार्ज ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव वाले पे होना चाहिए। तो अगर मैं ई एन रूल के अकॉर्डिंग चलूं तो स्ट्रक्चर नंबर बी कहता है यार ऑक्सीजन पे पॉजिटिव है और स्ट्रक्चर नंबर ए कहता है कार्बन पे पॉजिटिव है। कौन ज्यादा बेहतर तरीके से अपने पॉजिटिव को संभाल सकता है? ऑब्वियसली कार्बन। तो ई एन रूल के अकॉर्डिंग तो देखो ये आंसर आ रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग चलूं तो ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग आपको चेक करना पड़ेगा कि किसका ऑक्टेट कंप्लीट है और किसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो कितने इलेक्ट्रॉन्स है, आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं, परंतु यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, छह इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो यानी कि स्ट्रक्चर नंबर ए में आपको एक ऐसा एटम दिख रहा है जिसके पास ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, और स्ट्रक्चर नंबर बी में अगर मैं जाके मैं कंपैरिजन करूँ तो वहाँ पे हर एटम के पास क्या है, उसका ऑक्टेट कंप्लीट है। तो अगर मैं ऑक्टेट रूल के अनुसार चलूँगी तो जिसका ऑक्टेट कंप्लीट होता है वो ज्यादा स्टेबल होता है एज कंपेयर टू दोज जिनका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। तो बी ज्यादा स्टेबल है as compare to what A. But अब इसमें मैं आंसर क्या लिखूँगी, तो आंसर लिखते वक्त आपको हमेशा एक बात ध्यान में रखनी है कि हम लोगों को ऑक्टेट रूल को ज्यादा प्रायोरिटी देनी है किसके कंपेयर में, आप लोगों के ई एन रूल के कंपेयर में। ऑक्टेट रूल ओ आर ज्यादा, अ, डोमिनेटिंग फैक्टर होता है एज कंपेयर टू इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाला factor. This was the whole theory behind the stability of resonating structures. ठीक है, अब मुझे तुमको सिर्फ और सिर्फ क्या कर देने हैं, क्वेश्चंस देने हैं बहुत सारे, ताकि तुम समझ पाओ कि किस वक्त तुम्हें क्या चीज कहाँ अप्लाई करनी है। अदरवाइज हम लोगों ने ऑलमोस्ट जितने भी रूल्स थे वो सारी चीजें हमने पढ़ ली है। हाँ, इसमें एक एरोमेटिसिटी करके भी एक टॉपिक होता है। सिंस अभी एरोमेटिसिटी कैसे पहचानते हैं वो तुमको मैंने सिखाया नहीं है, बट फिर भी मैं लिखवा देती हूँ पॉइंट, बाद में हो सकता है तुम लोगों के काम में आ जाए। ठीक है, कभी-कभी कैसा होता है, कॉन्जुगेशन इस तरीके से हो जाती है किसी मॉलिक्यूल के अंदर में, ठीक है, because of conjugation sometimes, ठीक है, because of conjugation sometimes molecule achieve aromaticity, ठीक है, because of conjugation, कई बार कॉन्जुगेशन की वजह से जो मॉलिक्यूल होता है वो मॉलिक्यूल क्या कर लेता है, अचीव कर लेता है, किस चीज को अचीव कर लेता है, एरोमेटिसिटी को। अब एरोमेटिसिटी कैसे ढूंढते हैं, कैसे पहचानते हैं, वो हम बाद में सीखेंगे, अभी हमारा आगे आने वाली क्लासेस का टॉपिक है। तो अगर कोई मॉलिक्यूल एरोमेटिसिटी गेन कर चुका है तो याद रखना वो बाबा रे बाबा सबसे ज्यादा स्टेबल स्पीशीज होगी।
एरोमेटिक कंपाउंड सबसे ज़्यादा स्टेबल स्पीशीज होगी। अगर उसने उस कॉन्जुगेशन की वजह से एरोमेटिसिटी अचीव कर ली है तो, अगर एरोमेटिसिटी अचीव कर ली है तो वो सबसे स्टेबल स्पीशीज होगी। बट ऐसा ज़रूरी नहीं होता है कि हर बार कॉन्जुगेशन की वजह से एरोमेटिसिटी अचीव हो पाए, ऐसा ज़रूरी नहीं होता। कई बार कॉन्जुगेशन की वजह से ऐसा भी देखने को मिलता है कि मॉलिक्यूल एरोमेटिक होने की बजाय मॉलिक्यूल के अंदर में नॉन एरोमेटिक वाले कैरेक्टरिस्टिक्स अच्छी आ जाते हैं। ठीक है, नहीं तो कई लोगों को ऐसा लग सकता है ना कि हमेशा कॉन्जुगेशन एरोमेटिसिटी को ही सपोर्ट करती है, तो ऐसा नहीं होता। कई बार मॉलिक्यूल क्या अचीव कर लेता है कॉन्जुगेशन की वजह से, नॉन एरोमेटिक नेचर भी वो अचीव कर लेता है। और अगर उसने नॉन एरोमेटिक नेचर अचीव कर लिया तो ऐसे में वो वाली जो चीज़ है आप लोगों की सबसे ज़्यादा लीस्ट अनस्टेबल कहलाती है। मतलब लीस्ट अनस्टेबल जैसा वर्ड क्या है, पागल हो गई हूँ मैं शायद, ठीक है, वो आप ये कह सकते हो मोस्ट अनस्टेबल कहलाती है वो चीज़, सबसे ज़्यादा अनस्टेबल। तो ये फिलहाल अभी क्योंकि हम लोगों ने एरोमेटिसिटी पढ़ी नहीं है तो तुम्हें थोड़ा सा लगेगा कि यार ये नॉन एरोमेटिक एरोमेटिक कैसे, मतलब क्या, तो कोई बात नहीं, यहाँ पे अन लगाना भूल गई हूँ देखो मैं अगेन, ठीक है, ये चीज़ तुम लोग आगे सीखोगे। तो ये वो रूल्स थे जिनके सहारे तुम लोगों को अपनी आगे की कहानी लिखनी है, आ, समझनी है, और बहुत ही सिंपल से रूल्स थे, कुछ भी कठिन नहीं था। अगर मुझे ऐसा लगता है कि मैंने किसी पॉइंट पर तुमसे कुछ रूल्स बताने भूल गई हूँ तो मैं इन that case ये नीचे की जगह छोड़ देती हूँ, हम लोग सातवां पॉइंट वहां लिख लेंगे, अदरवाइज रूल्स तुम्हें पूरे पता है। अब सिर्फ तुम्हें क्या करने हैं, क्वेश्चंस करने हैं। जैसे कि ये सामने तुम्हें एक स्ट्रक्चर दिया है, तुम्हें बताना है इन दोनों स्ट्रक्चर में कौन आपस में ज़्यादा स्टेबल है। तो याद रखना मैं इन चारों को आपस में कंपेयर करने को नहीं कह रही हूँ, मैं तुमको सिर्फ इन दो लोगों को आपस में कंपेयर करने को कह रही हूँ, मात्र इन दोनों लोगों को, ठीक है, सिर्फ इन दोनों को, क्योंकि आप इन दोनों को तो वैसे भी कंपेयर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, रूल्स के अकॉर्डिंग क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि ये डिफरेंट लोग हैं। अगर इन दोनों को तुम्हें आपस में कंपेयर करना है, दो डिफरेंट सिस्टम्स को अगर आपस में कंपेयर करना है, दो डिफरेंट सिस्टम्स को, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को नहीं, दो डिफरेंट सिस्टम को, तो आपको ये देखना पड़ेगा कि किसके अंदर कॉन्जुगेशन या फिर किसके अंदर रेजोनेंस ज्यादा हो रही है। जिसके अंदर कॉन्जुगेशन या फिर रेजोनेंस ज्यादा हो रही है वो ज्यादा स्टेबल, जिसके अंदर कम हो रही है वो कम stable. If you are talking about two different resonance hybrid, then ये जो ऊपर लिखाए हुए रूल्स हैं ये तभी मान्यता है इनको जब आप दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ले रहे हो, दो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स नहीं, दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ले रहे हो। So I am talking to compare the stability of these two structures, not all four structures all together. So अभी यहाँ पे बताओ क्या हो जाना है, आपका पहला वाला जो स्ट्रक्चर है वो तो न्यूट्रल है, सो न्यूट्रल ऑब्वियसली ज़्यादा स्टेबल होगा एज कंपेयर टू दोज जो कि न्यूट्रल नहीं है। सेम यही लॉजिक नीचे भी लगेगा, जो ज़्यादा न्यूट्रल होगा वो उतना स्टेबल। तो यानी कि बेसिकली मैंने इस क्वेश्चन को किसके अकॉर्डिंग किया है, according to rule number one के अकॉर्डिंग किया है। जो मैंने ऊपर लिस्ट लिखाई है ना, उस लिस्ट के अकॉर्डिंग रूल नंबर वन। सेम यहाँ पर आ जाते हैं, तो यहाँ पर अगर मैं बातचीत करूँ तो तुम मुझको देखकर बताओ कि कौन ज़्यादा स्टेबल है। तो ये न्यूट्रल वाला केस तो है नहीं, यहाँ तो चार्जेस दिख रहे हैं। अब चार्जेस अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज किस पर है, कार्बन पे है, और यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज किस पे है, ऑक्सीजन पर है। So if somebody would ask you कि बताओ पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल कहाँ होगा, तो तुम ऑब्वियसली यही कहोगे कि पॉजिटिव चार्ज किस पे ज़्यादा स्टेबल होगा, कार्बन पे स्टेबल होगा, राइट। तो तुम बोलोगे कि ये मेरा ज़्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर है। बट जब भी पॉजिटिव चार्जेस के साथ काम करो तो ऑलवेज मेक श्योर कि ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है कि ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ, ठीक है। कई बार ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता है और हम लोग उस तरह ध्यान तक नहीं देते हैं। तो यहाँ पे इसका तो डेफिनेटली ऑक्टेट कंप्लीट हुआ होगा, क्योंकि यहाँ पे माना कि एक कार्बन है बट तीन वहां पे इनविजिबल हाइड्रोजन भी तो है। इस बेचारे का हाँ मैं मानती हूँ कि इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ है, इसके पास सिर्फ छह इलेक्ट्रॉन्स है, इसके पास यहाँ लोन पेयर है जो दे के नहीं रखेगा, बट देखो इस वाले का भी ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है। अच्छा, बाजू वाले स्ट्रक्चर में आ जाते हैं तो बोलो क्या होगा, इस वाले का तो ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, इस वाले का भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया क्योंकि एक हाइड्रोजन जो था ना वहां पे। अब बात आती है इसकी राइट हैंड साइड वाले का, क्या उसका ऑक्टेट कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ, तो वो अब आपको चेक करना है कि किसका ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है। तो देखो बताओ मुझे किसका ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है यहाँ पे, तो ऑक्सीजन का हुआ है क्या? पहले तो ऑक्सीजन ने कितने बॉन्ड बना के रखे हैं वो देख लो, तीन बॉन्ड तो बनाए हैं, दो डबल बॉन्ड बना लिए हैं और एक उसने क्या बना लिया है आप लोगों के साथ, वहां पर, वहां पर उसने एक एच के साथ बना लिया है। तो वहां पे साफ साफ दिख रहा है कि हाँ तीन बॉन्ड तो वो बना चुका है, मतलब छह इलेक्ट्रॉन्स तो उसके पास है, इस बात में तो कोई डाउट नहीं है कि छह इलेक्ट्रॉन है कि छह इलेक्ट्रॉन नहीं है, उसमें तो कोई संशय नहीं होना चाहिए। परंतु ऑक्सीजन पे होते हैं दो लोन पेयर, बराबर। अच्छा, अब बेचारे के ऊपर एक क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब क्या, जरूर उसने अपना वो लोन पेयर भी बेचारे ने क्या कर दिया होगा, डोनेट कर दिया होगा, किस काम के लिए, बॉन्ड बनाने के लिए। अब इसमें कई लोगों को लगता है कि दोनों लोन पेयर डोनेट कर दिए, दोनों मतलब टोटल कितने लोन पेयर होते हैं, दो। तो ध्यान रखना एक लोन पेयर डोनेट होता है तो एक पॉजिटिव आता है, और एक ही पॉजिटिव आया है मतलब सिर्फ एक लोन पेयर डोनेट हुआ है, एक अभी भी उसी के पास है।
और अगर उसी के पास है तो इसका मतलब इसका ऑक्टेट कंप्लीट है। और सेकेंड स्ट्रक्चर में क्योंकि ऑक्टेट कंप्लीट है और फ़र्स्ट स्ट्रक्चर में ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है तो इसको ऑक्टेट रूल को ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगी और ये वाले महाशय आपके ज़्यादा स्टेबल कहलाएँगे। ठीक है? सिमिलरली नीचे वाले क्वेश्चन में भी आ जाओ। तो नीचे वाला क्वेश्चन तो इसमें रुको, मैंने कुछ एरर कर दिया I think नीचे वाले क्वेश्चन में तो मेरा नाइट्रोजन पाँच बॉन्ड बना रहा है यार, पाँच तो बनाता नहीं है, बकवास है ये चीज़। ठीक है, वो कुछ भी लिख दिया है अनाप शनाप, उस पर कृपया करके ध्यान ना दें। ऐसे और भी बहुत सारे क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं तो अभी बस तुम लोगों को सिर्फ़ क्या करनी है, प्रैक्टिस करते जानी है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको एक स्ट्रक्चर दे दिया जाए, और रुको, सोचना पड़ेगा क्या दिए जाए छोटे छोटे देने पड़ेंगे क्योंकि आ, दो मिनट, ठीक है। ठीक है, मान लेते हैं आपको ये एक स्ट्रक्चर दिया हुआ है, ये आपके पास एक रिंग दी हुई है, रिंग में यहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। फिर मान लेते हैं यहाँ पे आपको रिंग दी हुई है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है अब, और पॉजिटिव चार्ज अब यहाँ है, ये दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपको दिए। अच्छा रुको, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में तो कोई मतलब नहीं है, इसमें कंपैरिजन तो तुम नहीं कर सकते, ये वाला तो फुल ऑन टाइम पास है और कुछ भी नहीं। चलो ये वाला क्वेश्चन देखो, इस वाले क्वेश्चन में जो आप लोगों का मॉलिक्यूल नंबर वन है, मॉलिक्यूल नंबर वन में ये साफ साफ दिख रहा है कि वो न्यूट्रल है और जो बाजू वाला है वो बेचारा आप लोगों का कैसा है, चार्ज्ड है। तो ऑब्वियस है कि ये वाली चीज़ ज़्यादा स्टेबल होगी एज कंपेयर टू बाजू वाला। सेम यही लॉजिक मैं यहाँ पे भी लगाऊँगी तो ये वाली चीज़ आपकी ज़्यादा स्टेबल होगी as compare to other one. ठीक है, अच्छा अब नीचे मैंने सवाल एक्चुअली लिख कर रखे हैं, मुझे याद नहीं था कि मैं लिख चुकी हूँ ऑलरेडी सवालों को। अब मान लेते हैं ये मॉलिक्यूल आपको दिया है, अब यहाँ तो यार दोनों के ऊपर ही मतलब निगेटिव निगेटिव है, बट ये चेक कर लो कि कौन अपना निगेटिव ज़्यादा बेहतर तरीके से संभाल सकता है। यहाँ पे ऑक्टेट की कोई समस्या तुमको फेस नहीं करनी पड़ेगी। ऑक्टेट वाली समस्या तुमको सिर्फ और सिर्फ तब ज़्यादा फेस करनी पड़ती है जब चार्ज पॉजिटिव हो जाता है, तो यहाँ पे फेस नहीं करनी पड़ेगी। यहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा बेहतर तरीके से अपना नेगेटिव संभाल सकता है, इसीलिए ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये आपका ज़्यादा स्टेबल होगा as compare to the one जिसके पास निगेटिव स्ट्रक्चर नहीं है। ठीक है, अच्छा अब जैसे इस मॉलिक्यूल को देख लेते हैं, वैसे तो मैं ऊपर ये वाली चीज़ समझा चुकी हूँ बट फिर भी एक बार और देख लेते हैं।
यहाँ पर ओ के ऊपर पॉजिटिव है, बाजू वाले में भी ओ के ऊपर पॉजिटिव है। फिर यहाँ पे डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है, बात आती है डिस्टेंस की। यहाँ देखो अपोजिट चार्जेस एक दूसरे के करीब है और यहाँ पे देखो आप लोगों के, एक मिनट, हाँ एक मिनट, ठीक है, तो यहाँ पे देखो आपके अपोजिट चार्जेस, यहाँ पे निगेटिव आना चाहिए था, अपोजिट चार्जेस एक दूसरे के कहाँ है आप लोगों के, अपोजिट अपोजिट में है। तो ऐसे में क्या हो जाएगा, लाइक चार्जेस जितना एक दूसरे से दूर रहेंगे हमारे लिए उतना ही ये खबर कैसी है, बुरी है। लाइक चार्जेस को कैसा रहना है, एक दूसरे के करीब रहना है। तो इन that case यहाँ पर आप लोगों की ये चीज कैसी होगी, ज्यादा स्टेबल हो जाएगी, ठीक है, इस तरीके से। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं जिन फैक्ट्स के बेसिस पे आप, अ, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की स्टेबिलिटी अरेंज करते हो। जैसे कि एक क्वेश्चन मैंने तुमको ये दे दिया, यहाँ पे उनको बताओ कि कौन ज़्यादा स्टेबल है। तो पहले तो पॉजिटिव है मतलब ऑक्टेट की तो गड़बड़ी होगी, ठीक है, पॉजिटिव है मतलब ऑक्टेट वाली चीज़ आपको चेक करनी ही करनी है, क्योंकि पॉजिटिव में आपको ज़्यादातर ऑक्टेट वाली गड़बड़ी देखने को मिलती है। तो चेक कर लेते हैं जल्दी से। यहाँ पर आप लोगों के पास ऑक्सीजन है, यहाँ पे दो लोन पेयर है, तो नो डाउट इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट है। बेचारे बीच वाले का सिर्फ छह इलेक्ट्रॉन्स हैं और कॉर्नर वाले का ऑक्टेट है। अभी कॉर्नर वाले का तो स्टिल अभी भी ऑक्टेट है, जो बीच वाला कार्बन है उसका अब ऑक्टेट है, और जो कॉर्नर वाला है, कॉर्नर वाले के साथ क्या हुआ, तो कॉर्नर वाले की कहानी समझो कि कॉर्नर वाले के साथ क्या हुआ होगा। तो जो कॉर्नर वाला है उसने क्या बना लिया, ट्रिपल बॉन्ड बना लिया। और ध्यान से सुनना, वहाँ पे सिर्फ एक ही पॉजिटिव है, और एक पॉजिटिव कब आता है, जब एक लोन पेयर जाता है, और ऑक्सीजन के पास तो टोटल दो लोन पेयर होते हैं, तो अगर दोनों लोन पेयर गए होते तो टू पॉजिटिव आता, बट एक ही गया है, इसका मतलब सिर्फ एक पॉजिटिव आएगा, इसका मतलब इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है। और क्योंकि इसका ऑक्टेट कंप्लीट है तो हम लोग ये चीज कह सकते हैं आप लोगों का कि आपका जो स्ट्रक्चर नंबर वन है वो स्ट्रक्चर नंबर वन आप लोगों का ज्यादा सॉरी कम स्टेबल है as compare to structure number two. भले ही पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर किस पे आ जाए, ऑक्सीजन पे चलेगा, बट ऑक्टेट रूल किसी भी हालत में क्या नहीं होना चाहिए, वॉयलेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। नीचे तुम लोगों को तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिए हैं, इन तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को कंपेयर करना है। सबसे पहले तो ये देखो कि किस केस में आप लोगों का सिस्टम न्यूट्रल है। तो न्यूट्रल वाला तो देखो कोई सिस्टम नहीं है यहाँ पे। फिर यहाँ पे क्या चेक करो, फिर यहाँ पे ये चेक करो कि पॉजिटिव मतलब पाई बॉन्ड किसके पास ज्यादा है और किसके पास कम है, पहले ये चेक करो। तो देखने को मिल रहा है कि स्ट्रक्चर नंबर वन के पास, बेचारे के पास कोई पाई बॉन्ड ही नहीं है, और जो आप लोगों का स्ट्रक्चर नंबर टू है उसके पास एक पाई बॉन्ड है, और जो स्ट्रक्चर नंबर थ्री है उसके पास भी एक पाई बॉन्ड है। तो जिसके पास पाई बॉन्ड नहीं है वो तो ऑब्वियस है कि कंपैरेटिवली बाकियों के क्या होगा, लीस्ट स्टेबल होगा, सबसे कम होगा। तो ए वाला तो यार सबसे कम होने वाला है। अब बाकी बचती है बात बी और सी में, तो बी और सी में फिर हम क्या चेक करेंगे, कि ऑक्टेट कंप्लीट है कि नहीं है, ये आप सबसे पहले देखो। तो यहाँ ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर दिख नहीं रहे बट यहाँ पे लोन पेयर है। तो अगर कोई तुमसे पूछेगा क्या इसका ऑक्टेट कंप्लीट है तो बिल्कुल इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन है। क्या इसका ऑक्टेट कंप्लीट है? हाँ इसके पास भी आठ इलेक्ट्रॉन है। क्या नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट है? हाँ उसके पास भी आठ इलेक्ट्रॉन है, दो पाई बॉन्ड से और दो हाइड्रोजन से। तो इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट है। बट अगर कोई तुमसे ये पूछेगा कि यहाँ पे जो ये स्ट्रक्चर है, क्या इसका ऑक्टेट कंप्लीट है? तो देखो सिर्फ़ एक ऑक्सीजन पे सिर्फ़ मात्र एक ही पॉजिटिव चार्ज है। तो मतलब एक ही लोन पेयर गया है, एक लोन पेयर अभी भी उसके पास है। तो दो पाई बॉन्ड, एक हाइड्रोजन, छह और एक लोन पेयर, तो ये अभी भी इसका ऑक्टेट कंप्लीट है। इस वाले का ऑक्टेट भी कंप्लीट है, इस वाले का भी ऑक्टेट कंप्लीट है, मतलब यहाँ तो ऑक्टेट कंप्लीट है दोनों स्ट्रक्चर्स में। तो फिर अब आपको यहाँ पे कंपैरिजन इस बेसिस पे करना है कि पॉजिटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल किस पे रहेगा। तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दोनों में से पॉजिटिव चार्ज को ज्यादा बेहतरीन तरीके से कौन संभाल सकता है? ऑब्वियस है नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, तो नाइट्रोजन उस चीज को ज्यादा बेहतर तरीके से संभाल पाएगा एज कंपेयर टू what आप लोगों का ऑक्सीजन। ठीक है, इसीलिए जो आपका स्ट्रक्चर नंबर बी होता है, स्ट्रक्चर नंबर बी जो होगा वो ज्यादा स्टेबल होगा एज कंपेयर टू what आप लोगों का स्ट्रक्चर नंबर what सी। तो यहाँ पे ऑर्डर आएगा बी, सी और फिर ए। ठीक है, किसकी वजह से किया है तुम्हें ये चीज समझनी चाहिए, समझ में आनी चाहिए। तो किसकी वजह से किया गया है बताओ ये काम? ये काम किया गया है आप लोगों के चार्जेस की वजह से, ना कि ऑक्टेट रूल की वजह से। ठीक है, अब जैसे मान लेते हैं ये तीन स्ट्रक्चर्स तुमको दिए हैं, इसमें तुमको बताना है कि कौन आपका ज्यादा स्टेबल है। तो क्या करोगे, पहला वाला तो देखो न्यूट्रल है, तो ऑब्वियस है कि न्यूट्रल की स्टेबिलिटी तो सबसे ज्यादा होगी। अब बात आती है नीचे वाले पर, तो नीचे वाले में आपको ये चेक करना है कि किसकी स्टेबिलिटी ज्यादा बेहतर होगी। तो अब यहाँ क्या करेंगे, देखो यहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव है, ठीक है, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, पॉजिटिव है और निगेटिव है। अच्छा, और जो आप लोगों का दूसरा स्ट्रक्चर है मतलब सेकेंड वाला, उस पे आपको सिर्फ और सिर्फ निगेटिव दिख रहा है। ऐसे ऐसे कैसे, पॉजिटिव भी तो आएगा। ये लो मैं पॉजिटिव खा गई थी, पॉजिटिव निगेटिव तो वहां भी दिख रहा है। अब ये चेक करो कि पॉजिटिव निगेटिव के बीच में डिस्टेंस कितने का है। इस पॉजिटिव और इस निगेटिव के बीच में जो डिस्टेंस है ये मात्र एक कार्बन ये एक दूसरे से क्या है, दूर है, एक घर दूर है। ठीक है, लूडो खेले हो ना। और यहाँ पे ये वाला पॉजिटिव निगेटिव एक दूसरे से कितने कार्बन दूर है, दो कार्बन दूर है। अच्छा, और एक और फैक्ट मैं तुम्हें बताती हूँ कि अगर मैं मान लेते हैं डिस्टेंस के हिसाब से भी अरेंज करूं, तो अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस भी अगर मैं अरेंज करती हूं तो जितने अपोजिट चार्जेस एक दूसरे के क्लोज रहेंगे स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होती है। तो बी ज्यादा स्टेबल है सी से। अगर मैं इस चीज को अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस सोचूं तो। लेकिन अगर मैं इसको अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस नहीं भी सोचूं तो पहला वाला मतलब जो दूसरा वाला स्ट्रक्चर है बी, उसके पास दो दो पाई बॉन्ड्स हैं, ठीक है। और आप लोगों का जो स्ट्रक्चर नंबर सी है उस बेचारे के पास तो सिर्फ मात्र एक ही पाई बॉन्ड है। तो पाई बॉन्ड के अकॉर्डिंग भी आपका स्ट्रक्चर नंबर टू क्या होगा, ज्यादा स्टेबल होगा। तो हो सकता है कई बार एक ही रूल के लिए दो दो रूल्स के, मतलब एक ही स्ट्रक्चर के लिए दो दो रूल्स से भी आप लोगों को क्या मिल जाए, आंसर मिल जाए। तो ऐसा जरूरी नहीं होता है कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का आंसर एक रूल से आ रहा है तो दूसरे रूल से नहीं आ सकता, ठीक है, उससे भी आ सकता है। इस क्वेश्चन की तरफ ध्यान दीजिए, ये कैसे करेंगे हम लोग। जैसे इसमें सबसे पहले तो ये ढूंढ लिया करो कि न्यूट्रल स्पीशीज का है, तो न्यूट्रल स्पीशीज तो यहाँ पे सिर्फ एक ही है, वो है आपका स्ट्रक्चर नंबर ए। सो अगर मैं इसके आंसर के मद्देनजर से बात करूं तो ए सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। अब मुझे स्ट्रक्चर के बाद चेक करना होता है, एक मिनट, हाँ, एक मिनट रुकोगे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे अभी इसको पाई बॉन्ड के हिसाब से देखूं तो जो स्ट्रक्चर नंबर आपके पास बी है, इसमें देखो कितने पाई बॉन्ड्स हैं। यहाँ पे दो पाई बॉन्ड है, इस बेचारे के पास तो सिर्फ एक पाई बॉन्ड है, इसके पास भी एक पाई बॉन्ड है और इसके पास दो पाई बॉन्ड है। तो इतने तो हम कंफर्म है कि बी और सी की औकात ज़्यादा रहेगी as compare to D and E, ठीक है, because of pi bond. अच्छा, अब लेकिन अगर बात मैं कंपेयर करूँ बी और सी के बीच में, कि अगर तुम्हें इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करना हो कि कौन ज़्यादा स्टेबल है, तो देखो यहाँ पे ऑक्सीजन ने भी निगेटिव लिया है, यहाँ पे भी ऑक्सीजन ने निगेटिव लिया है, बट स्ट्रक्चर नंबर बी में सिर्फ एक निगेटिव है और स्ट्रक्चर नंबर सी में दो दो निगेटिव है, वो भी कैसे, लाइक चार्जेस। और तुम तो जानते हो कि लाइक चार्जेस एक दूसरे को क्या करते हैं, अनस्टेबल बनाते हैं, इसीलिए यहाँ पे बी ज़्यादा स्टेबल होगा एज कंपेयर टू सी, ठीक है। अब आते हैं डी और ई में। डी में भी एक पाई बॉन्ड है, ई में भी एक पाई बॉन्ड है। डी में क्या है, पॉजिटिव निगेटिव है, ई में भी पॉजिटिव निगेटिव है। डी और ई का पॉजिटिव निगेटिव कोई दूर नहीं है, जितना डिस्टेंस डी में है उतना ही डिस्टेंस ई में है, तो डिस्टेंस के हिसाब से भी लॉजिक सेम बैठता है। बट अब ये देखो कि किस पे निगेटिव है। डी वाले स्ट्रक्चर पे निगेटिव चार्ज किसने संभाल के रखा है, नाइट्रोजन ने संभाल के रखा है। बट ई वाले स्ट्रक्चर में निगेटिव चार्ज किसने संभाल के रखा है, ऑक्सीजन ने। कौन ज्यादा बेहतर तरीके से अपने निगेटिव चार्ज को संभाल सकता है, ऑब्वियस है कि ऑक्सीजन ज्यादा बेहतर तरीके से संभाल सकता है, तो इसीलिए यहाँ पे आ जाएगा आप लोगों का कौन, ई, और ई के बाद कौन आ जाएगा फिर आपका डी। तो तुम्हें कैसा होता है, चौतरफा डायरेक्शन में अपनी खोपड़ी को चलाना है।
ठीक है, चौतरफा डायरेक्शन में। चौतरफा जब तुम चलाओगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि अच्छा इसमें ये चीज़ स्टेबल होगी और ये चीज़ आपकी अनस्टेबल होगी। ठीक है, याद रखना चौतरफा डायरेक्शन में। अब मैं कुछ से पॉइंट्स बता रही हूँ, उन पॉइंट्स को थोड़ा सा याद रखेंगे आप। ठीक है, कुछ एज सच रूल्स नहीं है वो, नोट में आप इंक्लूड कर सकते हो उसको, क्योंकि वो नोट ऐसे हैं कि कई बार कई जगहों पे रूल्स नहीं चलते। ठीक है, तो वो जब रूल्स चलते तो हमें वो पॉइंट्स थोड़े से याद रखने हैं। तो मैं कह देती हूँ इसी पॉइंट को लगे तो हम एक्सटेंड कर लेते हैं, चलो, ताकि एक जगह सारी चीज़ें तुम्हारी क्या रहे, इकट्ठा रहे। अच्छा, अब देखो आप लोगों के पास कुछ चीज़ें होती हैं, चीज़ें किस तरीके से होती हैं उन चीज़ों को हमको समझना है। पहला एक पॉइंट आपको ये याद रखना है, एक वर्ड होता है, यहाँ पे मैं लिख देते हैं उस वर्ड को, एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन। ये होता है आपका पहला word, E X T E N D E D, extended conjugation. और दूसरा वर्ड होता है आप लोगों का क्रॉस कॉन्जुगेशन। ये आपको समझना है, ठीक है। एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन और क्रॉस कॉन्जुगेशन, कॉन्जुगेशन दोनों में है, बट एक कॉन्जुगेशन को हमने एक्सटेंडेड कहा है और दूसरे को हमने क्रॉस कहा है। अब समझते हैं कि एक्सटेंडेड और क्रॉस क्या है। डायग्राम देखोगे बराबर समझ में आ जाएगा। मैं डायग्राम पहले बना लेती हूँ, ठीक है। अब देखो ये जो दो स्ट्रक्चर्स बनाए हैं, इन दो स्ट्रक्चर्स को ध्यान से देखना। अगर मैं यहाँ से कॉन्जुगेशन शुरू करती हूँ तो देखो क्या होगा, double single double single double single, मतलब बेसिकली आपकी कॉन्जुगेशन क्या हुई, यहाँ से शुरू हुई और यहाँ पर आके वो क्या हो गई है, रुक गई है। ये सिर्फ एक डायरेक्शन में चल रही है कॉन्जुगेशन, सिर्फ एक डायरेक्शन में। अभी इस केस में वो कैसे चल रही है, एंटी क्लॉकवाइज। बट अगर मैं कंपैरेटिव टू उसके बाजू वाले स्ट्रक्चर में देखूं, ठीक है, तो यहाँ पर ये देखो डबल सिंगल डबल, मतलब कॉन्जुगेशन यहाँ भी आ सकती थी, समझ रहे हो, डबल सिंगल डबल कॉन्जुगेशन इस डायरेक्शन में भी जा सकती थी, क्योंकि ये दोनों डायरेक्शन में चल रही है साथ साथ, तो ये चीज कहलाएगी क्रॉस। और एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन की जो स्टेबिलिटी होती है वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू क्रॉस। बस ये तुम्हें इतना सा याद रखना है, ठीक है। आपका एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो कि, ठीक है, क्या है आप लोगों का एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन बना रहा है, वो ज्यादा स्टेबल होता है। सिमिलरली देखो निगेटिव सिंगल डबल सिंगल, ये कॉन्जुगेशन ऐसी जा रही है और यहाँ पे कॉन्जुगेशन इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, तो ये क्रॉस है और ये एक्सटेंडेड है। एक्सटेंडेड वाली चीज ज़्यादा स्टेबल होती है किसके, आप लोगों के, आपके कंपेयर टू क्रॉस। अब तुम्हें याद होगा मैंने लास्ट क्लास में एक रूल लिखवाया था कि सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं एरोमेटिक कंपाउंड। उसके बाद मैंने तुमको ये रूल लिखवाया था, आ, क्या लिखवाया था वहां पे, ई, ई लिखवाया था I think, A E something, जहां पे ई का मतलब था इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, जहां पे ई का क्या अर्थ था, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। उसके बाद फिर तुमको लिखवाया था मेसोमेरिक इफेक्ट, ठीक है, और फिर लिखवाया था रेजोनेंस, और फिर लिखवाया था हाइपर कॉन्जुगेशन, और फिर लिखवाया था इंडक्टिव, राइट। अब यहाँ पे हम लोग देखो एक एट पॉइंट पढ़ रहे हैं, that is equivalent resonating structures. अब इस इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स का अर्थ मैं ऑलरेडी ऊपर भी समझा चुकी हूँ। ये देखो, ये दिख रहे हैं दो, ए और ई, ये दिख रहे हैं ए और ई, ये दिख रहे हैं बी और डी। तो ये ए और ई, ठीक है, और ये बी और डी, इन्हें हम लोग कहते हैं इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, ठीक है। इनकी शेप आपको अलग दिख सकती है, मतलब आप कैसा देख रहे हो कि देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड आपका पहले एंटी क्लॉकवाइज से शुरू हो रहा था और यहाँ पे देखो ये अभी क्लॉकवाइज से शुरू हो रहा है, तो देखने में आपको ये दोनों स्ट्रक्चर्स अलग लग रहे हैं, बट बेसिकली इनकी जो पोटेंशियल एनर्जी होती है, ठीक है, इन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो पोटेंशियल एनर्जी इन स्ट्रक्चर्स की आपको कैसे देखने को मिलती है, सेम देखने को मिलती है। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की जब पोटेंशियल एनर्जी सेम हो जाए तो बस उन्हीं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कहते हैं। क्या कहते हैं, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। और इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स अगर कहीं तुमको दिख रहे हैं, ठीक है, अब मैडम कोई अब चीख कर तो बोलेगा नहीं कि हेलो हेलो मैडम मैं इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बोल रहा हूँ, मेरे को आके देखो, मेरे को आके देखो, मुझको आके देखो, ठीक है, ऐसा तो कोई तुमको आके बोलेगा नहीं, तो तुम्हें कैसे पता चलेगा, राइट। तो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पहला तो ये पॉइंट रखना है कि पोटेंशियल एनर्जी सेम रहती है और उनकी स्टेबिलिटी हम लोग क्या करते हैं, अप्रोक्सीमेटली इक्वल लेते हैं। बस ये बात, ये वैसे ऑलरेडी मैं ऊपर बता चुकी थी, बट स्टिल मैंने यहाँ पे फिर से एक और बार ये चीज़ बता दी, ठीक है। क्या ये बात समझ में आ रही है? अच्छा, अब जैसे कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग ले लेते हैं आ, आपके क्या कहते हैं इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के बारे में। ये देखो, पहला ये एक एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैंने ये उठा लिया, ये मेरे पास एक रिंग है, इस रिंग में मान लो डबल बॉन्ड यहाँ है और ये पॉजिटिव चार्ज है। अब तभी मैंने ये रिंग बनाई थी, फिर मैंने मिटा दी थी, याद करो थोड़ी देर पहले जब मैं क्वेश्चन देने वाली थी, ठीक है। अच्छा, फिर अब यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया, यहाँ यहाँ पे आ गया, और उसके बाद आप लोगों का ये वाली चीज कैसी आ गई, मान लेते हैं ये ऐसी, ठीक है, ये ऐसे। अब मुझे बताओ क्या ये तीनों स्ट्रक्चर्स आपको अलग-अलग दिख रहे हैं क्या? तीनों ही तो सेम है। देखो यहाँ डबल बॉन्ड और उसके अपोजिट में पॉजिटिव, यहाँ डबल बॉन्ड उसके अपोजिट में पॉजिटिव, यहाँ डबल बॉन्ड उसके अपोजिट में पॉजिटिव। तो बेसिकली ये आप लोगों के तीनों के तीनों क्या कहलाएँगे, resonating structures. I do agree, but ये लोग क्या कहलाएँगे आप लोगों के इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कहलाएँगे। तो ये होता है कंसेप्ट किसका, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स का। इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स का सेम यही लॉजिक होता है कि तीनों की पोटेंशियल एनर्जी कैसी है, सेम है, और इसीलिए हम लोग उनकी स्टेबिलिटी को अप्रॉक्सीमेटली क्या लेते हैं, इक्वल लेते हैं। हम उनकी स्टेबिलिटी को अप्रॉक्सीमेटली इक्वल लेते हैं। एक और तुम्हें इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का एग्जाम्पल अभी आगे जब तुम एसिडिटी और बेसिसिटी पढ़ोगे वहाँ बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, that is acetate. जैसे C H three C double bond O O negative, ये है, ठीक है, ये मैंने बना दिया ओ नेगेटिव। क्यों तुम्हें ही लगता है ये ऐसे रेजोनेंस कर सकता है? Lone pair convert to double bond, double bond मतलब बॉन्ड पेयर और bond pair convert to lone pair, नहीं बन सकता क्या ये? अगर ये ऐसा बन गया सो don't you think यहाँ पे आ जाएगा सी एच थ्री सी, ऊपर में सिंगल बॉन्ड और अब ऊपर वाले ऑक्सीजन पे निगेटिव और अब यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया। इन दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में आपको क्या अंतर दिख रहा है? कोई अंतर नहीं दिख रहा है। So they are termed as what, equivalent resonating structures. दोनों की स्टेबिलिटी को हम लोग क्या मान के चलेंगे, अप्रोक्सीमेटली इक्वल मानकर चलेंगे, ठीक है। क्या यहाँ तक कोई तकलीफ है? बस खत्म। तो ये बहुत ही सिंपल सिंपल सी देखो चीजें हैं, ज्यादा कठिन इनमें कुछ आता नहीं है। आप अगर ध्यान से करो तो कोई तकलीफ नहीं होती, ठीक है। अच्छा, अब इसमें बस एक चीज मेरी तरफ से ये रहेगी कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाने की थोड़ी सी तुम्हारी प्रैक्टिस होनी चाहिए। अच्छा, अब पेपर में कैसा रहता है, आप लोगों को ये भी पूछा जाता है कि कभी-कभी बताओ कि कितने आप लोग वहाँ पे टोटल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बना सकते हो, तो उस पर भी हम लोग बातचीत करेंगे कभी और, जब कोई क्वेश्चन में खाली मैं दूँगी। फिलहाल तो अभी कंपैरिजन वाला, अ, टॉपिक चल रहा है, तो कंपैरिजन वाली ही चीज़ की हम लोग बातचीत करते हैं। तो कंपैरिजन हम लोगों ने क्या कर लिया है, ख़त्म कर दिया है, ठीक है। हमने कंपैरिजन वाला पार्ट क्या कर दिया, ख़त्म कर दिया है। इसमें अब कोई ऐसा रूल तो बाकी है नहीं, और रुको let me think, इसमें नहीं कुछ बाकी नहीं है। बस एक पॉइंट मुझे तुम्हें लिखवाना है नोट में कि नाइट्रोजन के बाजू में अगर तुम्हें कभी भी क्या दिखने लग जाए, क्या दिखने लग जाए आप लोगों को, कोई, अम, डबल बॉन्ड दिखने लग जाए या पॉजिटिव चार्ज दिखने लग जाए, तब आप उसको कैसे बिहेव करवाओगे। वैसे वो एरोमेटिसिटी में बताना था, बट यहाँ पर अभी शॉर्ट में मैं वो चीज़ बता देती हूँ, ठीक है। एरोमेटिसिटी में हम लोग इस चीज़ को ज़्यादा ध्यान से देखेंगे, बट अभी शॉर्ट में इस चीज़ को देख लो। सिंपल सा एक लॉजिक है आप लोगों का, रुको मैं लिख देती हूँ। Whenever Nitrogen atom has double bond adjacent to it ठीक है, अगर कभी तुम्हें ये दिख जाए कि तुम्हारे पास रिंग में एक ऐसा नाइट्रोजन है जिस नाइट्रोजन बाजू में ही नाइट्रोजन मतलब खुद के साथ ही लेट से डबल बॉन्ड बना रहा है, तब उस रिंग में, हाँ मैं चेन की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ रिंग की। और ऐसा क्यों हो रहा है ये आगे आप जब एरोमेटिसिटी वाला टॉपिक पढ़ोगे तो वहाँ पे नॉन एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक, ये कुछ कंपाउंड्स के बारे में आप जानकारी प्राप्त करोगे, तो उस वक्त तुम्हें ये चीज़ मिल जाएगी। अब देखो क्या होता है इसमें, हम में से कई लोगों का लॉजिक ये चलता है, या लेट से किसी ने तुमसे कभी को क्वेश्चन पूछ लिया कि ये वाला जो आप लोगों का पर्टिकुलर नाइट्रोजन का ये जो लोन पेयर है, will it take part in resonance, क्या ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा? तो ध्यान रखना, अगर नाइट्रोजन खुद से डबल बॉन्ड बनाकर बैठा है तो उसका वो जो लोन पेयर है won't take part in resonance. क्यों नहीं करेगा? आगे आप लोगों को कहाँ देखने को मिलेगी ये चीज़, जब आप एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक वाले टॉपिक्स को पढ़ोगे तब तुमको देखने को मिलेगी। सिमिलरली यहाँ वाला भी जो है, ये नाइट्रोजन का भी जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर भी आप लोगों के रेजोनेंस में पार्ट नहीं करेगा, won't take part in resonance, ये भी रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ठीक है, एक दिन हम लोग ऐसे ही जब हमारे पास बहुत फुर्सत का समय होगा तो एक और क्लास हम ले लेंगे, जिस क्लास में हम लोग स्पेसिफिकली आप लोगों का क्या कहते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करने वाले टॉपिक पर ही बातचीत करेंगे कि मतलब बहुत सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स तुम लोगों को दिए जा रहे हैं और उसमें तुम उनके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स पे क्या कर रहे हो, बना रहे हो। ठीक है, बट अभी के लिए ये इतना काफ़ी है, इसमें थोड़े बहुत इलस्ट्रेशंस और लिए जा सकते हैं। इलस्ट्रेशंस की तो देखो एज सच कोई कमी है नहीं, चलो एक आधी और ले लो, उसके बाद फिर इसको ख़त्म करते हैं। तो यहाँ पर आ जाओ, फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे पास एक स्ट्रक्चर है, मान लेते हैं इस प्रकार से, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, ठीक है, अच्छा, और उसके बाद यहाँ पे आ जाता है आप लोगों के पास कार्बन, यहाँ पे कार्बन, डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, और उसके बाद यहाँ पर इसका एक और इक्विवेलेंट डबल बॉन्ड आप लोगों के पास में क्या आ गया, नाइट्रोजन, ठीक है, इसके ऊपर नेगेटिव। इसका कंपैरिजन मैं तुम्हें किसके साथ करने को कह रही हूँ, एक स्ट्रक्चर ऐसा है जहाँ ये डबल बॉन्ड है और उसके बाद फिर यहाँ पे अगेन तुम्हारे पास क्या आ जाता है, कार्बन आ जाता है, ठीक है, ये कार्बन, और उसके बाद यहाँ पे सिंगल में नाइट्रोजन, डबल में नाइट्रोजन कर लेते हैं, और फिर क्या कर लो, इसको पॉजिटिव, इसके ऊपर तो नेगेटिव मेंटेन रहेगा, पॉजिटिव इसके ऊपर क्रिएट कर देते हैं, इसके ऊपर नेगेटिव। चलो बताओ कौन सा वाला ज़्यादा बेटर है। साफ साफ दिख रहा है कि आपका जो स्ट्रक्चर नंबर वन है, स्ट्रक्चर नंबर वन में पहले तो आप पाई बॉन्ड्स की गिनती कर लो। तो स्ट्रक्चर नंबर वन में अगर मैं पाई बॉन्ड्स की गिनती करूँ तो मुझे यहाँ पे टोटल चार पाई बॉन्ड देखने को मिल रहे हैं, और अगर मैं स्ट्रक्चर नंबर बाजू वाले की गिनती करूँ तो उसमें मुझे कितने पाई बॉन्ड देखने को मिल रहे हैं, तीन पाई बॉन्ड देखने को मिल रहे हैं। तो अगर मैं स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग जाती हूँ, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग जाती हूँ तो स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग मुझे क्या देखने को मिल रहा है कि यार स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग तो सॉरी क्या कहते हैं, चार्जेस के अकॉर्डिंग तो पहला वाला ज़्यादा स्टेबल है। क्यों? क्योंकि चार्जेस एक दूसरे के नियर बाय हैं और यहाँ पे चार्जेस एक दूसरे से कैसे सेपरेट आउट है। और अगर मैं पाई बॉन्ड के अकॉर्डिंग भी अगर करती हूँ तो भी स्ट्रक्चर नंबर वन ज़्यादा स्टेबल है। सो इनडायरेक्टली स्ट्रक्चर नंबर वन ज़्यादा स्टेबल है। बट कल को अगर मान लेते हैं स्ट्रक्चर नंबर वन आपका ज़्यादा स्टेबल नहीं रहा, मतलब स्ट्रक्चर नंबर वन में मान लेते हैं पाई बॉन्ड कम होते, तो फिर भी आप प्रायोरिटी किसको दोगे, पाई बॉन्ड को ही उसके दोगे, ठीक है। अब जैसे एक क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चंस में आती है ज़्यादा मज़ा, क्योंकि इसमें आपको अरेंज करने के लिए ज़्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स दिए होते हैं, ठीक है। किसका मॉलिक्यूल दिया जा रहा है, ये कौन है आप लोगों का फंक्शनल ग्रुप, पहचानो जरा ये फंक्शनल ग्रुप क्या है, ये पहचानते आना चाहिए इतनी आईयूपीएसी पढ़ लेने के बाद। ये तुमको स्ट्रक्चर दे दिए, कुछ स्ट्रक्चर्स मैं बना देती हूँ, तुम पहचानो कि कौन सा वाला ज़्यादा स्टेबल है। रुको, यहाँ पे निगेटिव और उसके बाद यहाँ पर आ गया डबल बॉन्ड ओ, वो डबल बॉन्ड है उसको ठीक कर लेना। ये ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव, ये ऐड करना पड़ेगा इसको, और उसके बाद ठीक है, इधर पॉजिटिव, इधर निगेटिव।
ठीक है, चलो। ये स्ट्रक्चर्स तुम लोगों के सामने है, इन्हें फटाफट अरेंज करो कि कौन सा वाला आपका ज़्यादा बेटर होगा। तो सबसे पहले ना तो न्यूट्रल स्ट्रक्चर की खोज में रहा करो। तो न्यूट्रल स्ट्रक्चर तो तुमको साफ साफ दिख रहा है कहाँ पे ज़्यादा है, मतलब ए वाला है, तो ऑब्वियसली इसमें ए आप लोगों का सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। फिर अब उसके बाद ढूंढो कि पाई बॉन्ड कहाँ पे कम कहाँ पे ज़्यादा। तो आप लोगों के पास में जो बी और सी है इनके पास तो पाई बॉन्ड है, ये यहाँ पे डबल बॉन्ड है, मैंने तभी बताया था ये डबल बॉन्ड है। तो जो स्ट्रक्चर नंबर सी है उसके पास दो डबल बॉन्ड है या फिर दो पाई बॉन्ड्स है, और स्ट्रक्चर नंबर बी के पास सिर्फ एक है, तो ऑब्वियसली सी और बी का तो ये ऑर्डर होगा। अब जो बाकी के नीचे के तीन है, नीचे के तीन में तो ऑलमोस्ट सब कुछ सेम ही है, बट फर्क इतना है कि जो आपका स्ट्रक्चर नंबर डी है उसमें एक पॉजिटिव निगेटिव है, वो भी आजू बाजू, ठीक है, उसके पास एक पॉजिटिव निगेटिव है, वो भी आजू बाजू। उसके बाद जो आप लोगों का स्ट्रक्चर नंबर डी, मतलब ये वाला जो स्ट्रक्चर है, इसमें देखो दो पॉजिटिव निगेटिव, दो पॉजिटिव निगेटिव का पेयर है। और जो आपका नीचे वाला स्ट्रक्चर है इस पे क्या है, इसमें भी देखो दो पॉजिटिव निगेटिव का पेयर है, बट स्ट्रक्चर नंबर आप लोगों का जो एफ है वो सबसे लीस्ट स्टेबल होगा। क्यों सबसे लीस्ट स्टेबल होगा? क्योंकि इस स्ट्रक्चर में आ, नहीं लीस्ट स्टेबल की वजह से कोई, हाँ, क्योंकि इस स्ट्रक्चर में देखो ये दो पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे के लाइक चार्जेस एक दूसरे के क्या आ गए, क्लोज। अगर लाइक चार्जेस एक दूसरे के क्लोज है, नियर बाय है, तो ऑब्वियसली कि वो स्ट्रक्चर आपका उतना ही क्या हो जाता है, अनस्टेबल। तो इसमें ये तो क्लियर है कि सबसे आखिरी में अगर किसी का नंबर आएगा तो वो रहेगा एफ। अब बात होती है डी और ई के बारे में, तो ध्यान रखना डी और ई को लेकर जितने कम चार्जेस होंगे, जैसे मैंने स्टार्टिंग में क्या बताया था, न्यूट्रल वर्सेस चार्ज स्पीशीज में हमने न्यूट्रल स्पीशीज को क्यों ज्यादा अहमियत दी थी, क्योंकि चार स्पीशीज बनती कैसे है, चार स्पीशीज तब बनती है जब बॉन्ड ब्रेक होता है, और जब जब दुनिया में बॉन्ड ब्रेक होता है हमको एनर्जी सप्लाई करनी पड़ती है, और जब हम सिस्टम को एनर्जी दे रहे हैं तो सिस्टम एनर्जी लेने के बाद बोलो क्या करेगा, अनस्टेबिलिटी होगी उसके पास। अगर तुम्हें खाना वाना खिला दिया जाए तो तुम एक जगह बैठोगे थोड़ी ना, इधर उधर भटकने लगोगे, अनस्टेबल हो जाएगा सिस्टम, राइट। तो जितने ज्यादा आपको चार्जेस दिखेंगे, चार्जेस स्टेबिलिटी को क्या करेंगे, घटाएँगे। तो क्योंकि स्ट्रक्चर नंबर डी और स्ट्रक्चर नंबर ई में यहाँ पे आपको टोटल दो चार्जेस दिख रहे हैं और यहाँ पे आप लोगों को चार चार्जेस दिख रहे हैं, तो आप एक तरीके से एक रूल ये भी बना सकते हो कि जितने ज्यादा चार्जेस स्टेबिलिटी उतनी ही कम, इसीलिए ऑर्डर कुछ इस प्रकार से फॉलो होगा। इसको मैं लगे तो पॉइंट नंबर वन में ही लिखवा देती हूँ। कहाँ गया आप लोगों का पॉइंट नंबर वन?
ये रहा, क्या लिख दोगे इसको? चार्जेस जितने ज्यादा होंगे वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी स्टेबिलिटी के। ऐसा क्यों? क्योंकि चार्जेस क्रिएट कैसे होते हैं? चार्जेस क्रिएट होते हैं बॉन्ड को तोड़कर, और when ever you break bond तो आप लोगों को क्या करना पड़ता है बोलो? एनर्जी देनी पड़ती है, और एनर्जी को देने से क्या हो जाता है, आपके सिस्टम के अंदर में क्या होने लगता है, आप लोगों के सिस्टम के अंदर में उसकी एनर्जी कंटेंट बढ़ती है, और अगर एनर्जी कंटेंट बढ़ती है तो एनर्जी कंटेंट के बढ़ने से क्या होता है कि वो सिस्टम आप लोगों का कंपैरेटिवली क्या हो जाता है, अनस्टेबल। बस खत्म। तो यहाँ पे हम लोग अभी वाला टॉपिक रोकते हैं कि जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है उसकी स्टेबिलिटी को आपको अगर अरेंज करने को कहा जाए तो आप कैसे अरेंज करोगे। हाँ, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर बार क्वेश्चन आपको इसी लैंग्वेज में पूछा जाए कि arrange the following structures in increasing और decreasing order of their stability, ऐसा ज़रूरी कतई नहीं होता। ठीक है, ऐसा कतई नहीं होता कि आपको इस ऑर्डर में ये चीज़ दी जाए। अब फिर आपको एक और फॉर्मेट होता है जिस फॉर्मेट में आपसे क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, वो ये होता है कि आपसे सबसे ज़्यादा स्टेबल पूछने के बदले वो आपसे सबसे लीस्ट स्टेबल पूछ लेगा। अब तुम्हें लगेगा सबसे लीस्ट स्टेबल पूछ ले रहा है तो क्या दिक्कत है, हम तो कर लेंगे, बट उसके पूछने का तरीका देखो, वो तुमसे इस लैंग्वेज में पूछेगा कि आपको जो मैं नीचे स्ट्रक्चर्स दे रहा हूं उसमें से लीस्ट कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर कौन सा है, ठीक है, अमंग फॉलोइंग, मतलब आपको जो नीचे स्ट्रक्चर्स दिए जा रहे हैं उसमें से लीस्ट कंट्रीब्यूटिंग कौन सा है। तो बेसिकली लीस्ट कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर्स पूछने का मतलब उसका यही होता है कि उनमें से सबसे अनस्टेबल स्ट्रक्चर कौन सा है। तो ये जो कीवर्ड्स हैं ये तुमको पहचानने हैं, ठीक है, उस कीवर्ड से कंफ्यूज मत हो जाना कि यार ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है, ठीक है। जैसे कि एक आधी इलस्ट्रेशन इसका ले लेते हैं। For example you do have C H two double bond C H, यहाँ पे nitrogen positive charge double bond O, यहाँ पे आप लोगों का O negative. Structure number A. Structure number B में आप लोगों के पास <clears throat> चीजें कुछ इस प्रकार से आ गई, सी एच टू पॉजिटिव, ठीक है, और यहाँ पे मैंने कर दिया सी एच निगेटिव, और यहाँ पे आपका नाइट्रोजन, इसके ऊपर पॉजिटिव, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और ये आ गया आप लोगों के पास ओ निगेटिव। ये स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। अब अगर कोई तुमसे पूछे कि इन दोनों स्ट्रक्चर्स में से, अच्छा एक और पॉसिबिलिटी है कि वो जो पाई बॉन्ड टूटा है उसके इलेक्ट्रॉन्स को मैं लेफ्ट साइड शिफ्ट करा देती हूँ, तो एक पॉसिबिलिटी देखो ये भी बन गई, ये आपका बन गया तीसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, है ना, ये एक पॉसिबिलिटी बन गई हमारे पास। एक और पॉसिबिलिटी बन सकती है कि हम लोग इलेक्ट्रॉन्स के फॉर्मेट में उसको डिस्ट्रीब्यूट ना करवाते हुए हम लोग आगे उसके बॉन्ड शिफ्ट करवा देते हैं। अगर मैंने उसके बॉन्ड शिफ्ट करा दिए तो ये बन गई चौथी पॉसिबिलिटी। तो टोटल यहाँ पे चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकते हैं।
ठीक है। अच्छा, तो अब ऐसे में आपको पूछ रहा है कि लीस्ट कंट्रीब्यूटिंग कौन सा है, तो लीस्ट कंट्रीब्यूटिंग मतलब वो अनस्टेबल की बात कर रहा है। तो देखो पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे सब में नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव और ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव है, तो नाइट्रोजन के पॉजिटिव और ऑक्सीजन के निगेटिव के हिसाब से तो क्वेश्चन को करना भी नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि सब में तो वो चीज़ कॉमन है। फिर कॉमन क्या नहीं है, अगर मैं NO2 को छोड़ दूँ और बाकी हिस्से को यानी कि कार्बन के रिस्पेक्ट में अगर मैं कंपेयर करूँ तो स्ट्रक्चर नंबर वन को आप एक तरीके से ये कह सकते हो कि उसमें, अ, आपको न्यूट्रलिटी देखने को मिल रही है कार्बन के बीच में, और बाकी आपके नीचे के तीनों स्ट्रक्चर में कार्बन पे या तो कभी पॉजिटिव है या तो कभी निगेटिव है। तो इसीलिए स्ट्रक्चर नंबर ए जो होगा वो आपका काफी हद तक स्टेबल स्ट्रक्चर होगा, राइट। आपका जो स्ट्रक्चर नंबर सी है उसको भी अनस्टेबल में गिना जाएगा, बल्कि हाईली अनस्टेबल में गिना जाएगा। वो इसीलिए उसको हाईली अनस्टेबल में गिना जाएगा। पहला तो कार्बन इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट होने के बावजूद उसने निगेटिव चार्ज रख के रखा है, और दूसरा रीजन ये होगा कि यहाँ पे लाइक चार्जेस एक दूसरे के क्या आ चुके हैं, करीब आ चुके हैं। तो जब भी तुमको कोई ऐसा पूछे कि the most, अ, क्या कहते हैं उसको, लीस्ट कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर, तो इनडायरेक्टली वो तुमसे क्या कहने को चाह रहा है, वो तुमसे ये कहने को चाह रहा है कि उसमें आपको जो सबसे अनस्टेबल दिखता है आप उस अनस्टेबल स्ट्रक्चर को ढूंढिए और उस अनस्टेबल स्ट्रक्चर को आप हमको मार्क करके क्या करके दीजिए। याद रखना, वो तुमसे ये पूछना चाह रहा है, बराबर। अच्छा, बाकी अभी फिलहाल इस चीज को मैं यहाँ पे कंक्लूड करती हूँ। कुछ क्वेश्चंस हम लोग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के और भी लेंगे जब हम लोग बातचीत करेंगे एरोमेटिसिटी को लेकर, ठीक है, क्योंकि अभी तुम्हें एरोमेटिसिटी आती नहीं है, मैं कैसे तुमको बता दूँ। लेकिन फिर भी जितना भी हम लोगों ने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के हिसाब से कंपेयर किया, ये वाली चीज़ बहुत मोर देन सफिशिएंट थी। अब हम लोगों को जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है वो ये पढ़ेंगे हम लोग कि हमने जो मेसोमेरिक इफेक्ट पढ़ा है उस मेसोमेरिक इफेक्ट की एप्लीकेशंस। कहने को तो रेजोनेंस और मेसोमेरिक इफेक्ट लोग उसको सेम ही कहते हैं, जो काफ़ी हद तक भी सेम है, बट रेजोनेंस में ज़रूरी नहीं है कि आपको वहाँ पे फंक्शनल ग्रुप देखने को मिले। मतलब दुनिया की हर कॉन्जुगेशन को, अब रहने दो ये वाला वर्ड मैं नहीं बोलती हूँ, ठीक है। तो बेसिकली हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो मेसोमेरिक इफेक्ट की एप्लीकेशंस पढ़ना है। इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट की एज सच कोई एप्लीकेशंस नहीं है, क्योंकि वो इफेक्ट ही तब शुरू होता है जब कोई अटैकिंग रिएजेंट आपके प्रेजेंस में, मतलब मॉलिक्यूल के प्रेजेंस में आता है। तो हमें इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट को पढ़ना है, उसकी एप्लीकेशंस, ये हमारा कल का टारगेट रहेगा। और उसके बाद फिर हमको इसके बारे में पढ़ना है कि आप लोगों के पास अगर कोई रिएजेंट है तो आप उस रिएजेंट को देख के कैसे पहचानोगे कि वो एक रिएजेंट इलेक्ट्रोफाइल है कि वो न्यूक्लियोफाइल है। ये तुम्हारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा। रेजोनेंस का स्टेरिक हिंड्रेंस इफेक्ट, ये आपका टॉपिक रहेगा।
और उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग ये लेंगे, कौन सा इफेक्ट बताया, रूल बताया था मैंने उस दिन तुम्हें, ब्रेड्स रूल, ब्रेड रूल, ये हमको पढ़ना है, ये हमारे आगे के पार्ट है। पहला एप्लीकेशन ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट, उसके बाद रेजोनेंस स्टेरिक हिंड्रेंस वाला ब्रेड्स रूल, और साथ ही साथ में वो इलेक्ट्रोफाइल है कि न्यूट्रोफाइल है कैसे पहचानेंगे। और, और साथ ही में हमको ये भी पढ़ना है कि अगर आपको कैसे पहचानोगे कि आपके पास जो है वो एरोमेटिक है कि एंटी एरोमेटिक है कि नॉन एरोमेटिक है। और फिर उसके बाद after completing all this part फिर हम पढ़ेंगे रिएक्शन इंटरमीडिएट्स के बारे में, ठीक है। तो वैसे तो तुम लोगों ने अगर ये सारे इलेक्ट्रॉनिक्स इफेक्ट पढ़ लिए हैं तो तुम्हें रिएक्शन इंटरमीडिएट्स वाला टॉपिक बहुत आसान लगता है कि अरे इसमें तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि जो आप स्टेबिलिटी के लिए पढ़ते हो ना वही आप रिएक्शन इंटरमीडिएट में भी पढ़ते हो, तो बहुत ही आसान है। तो इस प्रकार से रिएक्शन इंटरमीडिएट वगैरह सब पढ़ लेने के बाद हम लोगों की जीओसी समाप्त हो जाएगी, ठीक है। बट इसको अभी फिर भी बहुत टाइम है, जीओसी वन खत्म होगी, फिर हमारी जीओसी टू शुरू होगी जिसको हम लोग कहते हैं जनरल रिएक्शन मैकेनिज्म्स, ठीक है। चलो तो फिर अभी इस चीज़ को यहाँ रोकते हैं, अब हम लोग कल कंटिन्यू करेंगे एप्लीकेशंस ऑफ मेसोमेरिक इफेक्ट और how to identify electrophile and nucleophile इसके टॉपिक के थ्रू।